नमस्कार, स्वागत है आपका खबरों का पंचनामा में। मैं हूं आपके साथ वक्ता। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। नवाब मलिक के जासूसी वाले बयान पर BJP का पलटवार, बोले अपराधी के मन में हमेशा पकड़े जाने का डर, फूटने वाला है नवाब के पापों का घड़ा। संसद सत्र और चुनावों से पहले विपक्ष में पड़ी फूट, पीएम मोदी की सर्वदलीय बैठक में शामिल हुई TMC, कांग्रेस की मीटिंग से किया किनारा। चुनावों से पहले छोटे दलों से गठबंधन कर रहे अखिलेश, भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद ने भी की अखिलेश से मुलाकात, एसपी की साइकिल पर हो सकते हैं सवार। पंजाब में सीएम चेहरे को लेकर आम आदमी पार्टी में घमासान, Kejriwal की सभा में भगवंत मान के हक में लगे नारे, कार्यकर्ताओं पर भड़के Kejriwal. कोरोना के नए Omicron वेरिएंट से दुनिया में दहशत, पीएम की लोगों से कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने की अपील, कोविड टास्क फोर्स को 24 घंटे निगरानी के आदेश। सबसे पहले बात नवाब मलिक के बयान से गरमाई सियासत पर। वानखेड़े पर आरोप लगाने वाले नवाब मलिक ने अब खुद की जासूसी का आरोप लगाया है और कहा है कि कुछ लोग उन्हें अनिल देशमुख की तरह झूठे मामले में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। नवाब के इन आरोपों पर BJP ने पलटवार किया और कहा कि एक अपराधी को हमेशा पकड़े जाने का डर रहता है। अगर कोई मलिक का पीछा कर रहा है तो महाराष्ट्र में किसकी सरकार है, गृह मंत्रालय किसके पास है? ट्विटर पर पोस्ट करने के बजाय वो गृह मंत्री या पुलिस आयुक्त से जांच शुरू करने की शिकायत क्यों नहीं कर सकते? इससे बस यही पता चलता है कि नवाब मलिक को अब पता चल गया है कि जिस तरह हाईकोर्ट के आदेश पर अनिल देशमुख के खिलाफ कार्रवाई की गई थी, आने वाले दिनों में उनके पापों का घड़ा भी फूटने वाला है। डॉक्टर साहब, क्या वाकई नवाब के पापों का घड़ा फूटने वाला है? उसकी वजह से उन्हें गिरफ्तारी का डर सता रहा है?
देखिए, जो नवाब मलिक कर रहे हैं वो एनसीपी की एक रणनीति का हिस्सा है। रणनीति बहुत ही सिंपल है कि जितनी भी तमाम एजेंसियां हैं जो महाराष्ट्र के अंदर धरपकड़ करने का काम कर रही हैं, वसूली गैंग को एक्सपोज कर रही हैं, अनिल देशमुख के खिलाफ अलग-अलग सबूत इकट्ठा कर रही हैं, जो ड्रग माफिया है उसके खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है, इन तमाम सेंट्रल एजेंसियों को डीलेजिटिमाइज करना, उनके ऊपर सवाल खड़े करना, ये एनसीपी, शिवसेना और वहाँ की कांग्रेस पार्टी का ये लाइन है। वो इसलिए क्योंकि ताक वो ये कह सकें कि हम तो इनोसेंट हैं, मोदी सरकार जानबूझकर हमारे खिलाफ एक बदले की कार्रवाई कर रही है, अदरवाइज हम तो सत्य हरिश्चंद्र हैं, घूसखोरी नहीं करते, गलत काम नहीं करते, झूठ नहीं बोलते। हम गांधी जी के तीन बंदर हैं, गलत काम ना हम करते हैं, ना सुनते हैं, ना हम देखते हैं। अब नवाब मलिक इसी दरमियान उन्होंने कह दिया कि हमें दो दो साए नज़र आते हैं, दो लोग मेरा पीछा करते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी ने आज उसका जवाब दिया और जवाब बहुत ही तार्किक है। ये एक बाहुबली मिनिस्टर हैं महाराष्ट्र सरकार में, अब उनकी जासूसी कोई कर रहा है तो इमीडिएटली प्रशासन तो उनके पास है। महाराष्ट्र कोई केंद्र शासित राज्य तो है नहीं कि जो आपने ये कह दिया कि मैं अमित शाह से शिकायत करूंगा, आपको ये शिकायत मुख्यमंत्री से करनी चाहिए। गृह मंत्री जिसके अंतर सारा सीआईडी है, सारा पुलिस है, उन उनके खिलाफ उनके पास जाकर के आपको अपनी व्यथा सुनानी चाहिए। व्यथा सुनाने की भी ज़रूरत नहीं है, उनको तो एक फेन फ़ोन खड़काना है। नवाब मलिक अगर किसी को फ़ोन खड़का दे आज की तारीख में तो कोई भी उनकी बातों को लाइटली नहीं लेगा। ये अपनी हैसियत उस तरह की उन्होंने बना ली है। तो ये जो बहानेबाजी हो रही है, इसके पीछे का मूल वजह यही है कि उधर वसूली गैंग में बड़े बड़े नाम एक्सपोज होने वाले हैं और जो लोग इसमें फंसेंगे उसकी वजह से ये सरकार जाएगी, राजनीति भी होगी। तो वो जो आगे आने वाले समय में राजनीति होगी उसी के लिए एक डिफेंस नवाब मलिक तैयार कर रहे हैं।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर विपक्ष में पड़ी फूट पर। राजनीति में अपनी जमीन को मजबूत करने में जुटी TMC कांग्रेस से ज्यादा मेलजोल करने से परहेज करती नजर आ रही है। यही वजह है कि पीएम मोदी की अध्यक्षता में हुई सर्वदलीय बैठक में तो पार्टी शामिल हुई, लेकिन वो कांग्रेस की कल होने वाली मीटिंग में शामिल नहीं होगी। पार्टी ने साफ कर दिया है कि वो मल्लिका अर्जुन Kharge के सोमवार से शुरू हो रहे संसद के शीतकालीन सत्र में उठाए जाने वाले मुद्दों पर आम सहमति बनाने के लिए उनतीस नवंबर को बुलाई गई विपक्षी दलों के नेताओं की बैठक में शामिल नहीं होगी। डॉक्टर साहब, चुनावों से पहले विपक्ष में फूट किस तरफ इशारा कर रही है?
भाई विपक्ष में एकता ही कब थी? सवाल तो ये है, मैं देख रहा हूँ बहुत सारे पॉलिटिकल पंडित जो है ये कह रहे हैं कि भाई ममता बनर्जी किस कदम से विपक्ष के अंदर जो है फूट पड़ जाएगी, दरार आ जाएगा। भाई जो ऑलरेडी टूट फूट करके पूरी तरह से विक्षिप्त हो चुका है उसको आप किस तरह से आप जोड़ेंगे? भाई मीटिंग तो सोमवार को होगी, ममता बनर्जी अभी आई हैं, उसके पहले क्या हुआ? उसके पहले ये हुआ कि आपके एक्स सीएम को, फलेरियो साहब को TMC अपनी साइड ले गई। गोवा में कांग्रेस पार्टी को बीच से फाड़ के TMC ने अपना जगह बना लिया वहां पे। अब किस मुंह से वो कांग्रेस पार्टी के पास जाएगी, सोनिया गांधी के पास जाएगी? इतना नहीं, मेघालय के अंदर में क्या हुआ?
पूरी की पूरी पार्टी उन्होंने TMC में कन्वर्ट कर दिया, कितने सारे लोग। और इतना ही नहीं, असम के अंदर आपने सुष्मिता देव को पार्टी में ले लिया, दिल्ली पहुंचती है ममता बनर्जी, उसके पहले आपने कीर्ति आजाद को उठा लिया। तो कांग्रेस के जड़ को भी आप काटें और मीटिंग में भी जाएं तो ये तो पॉसिबल नहीं है। तो इसका मतलब साफ है कि ममता बनर्जी की स्ट्रेटजी बिल्कुल ही क्लियर है कि कांग्रेस पार्टी को नष्ट करके ही वो अपने नेशनल एम्बिशन, मतलब प्रधानमंत्री बनने का जो सपना वो देख रही हैं, उनको समझ में आ गया है कि इस रास्ते में सबसे बड़ा बाधा वो BJP नहीं बल्कि कांग्रेस है, इसलिए पहले कांग्रेस को ख़त्म करना आवश्यक है। तो वो यही काम कर रही है। दूसरी बात यह है कि कांग्रेस पार्टी अपने आप में विपक्ष की सबसे बड़ी पार्टी और उसका लीडरशिप हाथ में लेना चाहती है, तो राहुल गांधी को आगे आना चाहिए। ये Kharge को ममता बनर्जी लीडर मानेंगी, शरद पवार लीडर मानेंगे? ये कांग्रेस पार्टी की निहायत ही बेवकूफ़ी है कि आप Kharge के नेतृत्व में मीटिंग बुलाएं और बाकी सारे लोग आ जाएं। और भाई आए क्यों? TMC ने साफ साफ कहा है कि जो पार्टी खुद अपने पार्टी को संभाल नहीं पा रही, जिन राज्यों में मजबूत थी वहां आपस में ही लड़ झगड़ रही है, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे महाराष्ट्र हो, चाहे राजस्थान हो, पंजाब हो, हर जगह कांग्रेस पार्टी टूट फूट अंदर ही बवाल मच रहा है। और जहां वो गठबंधन में थी वहां आप झगड़ ले रहे हो। Akhilesh Yadav से आपकी आपको आपकी नहीं बनती, पिछले बार साथ में चुनाव लड़ रहे थे, इस बार एक दूसरे के खिलाफ बयानबाजी चल रहा है। आपको लाख मना किया गया। लालू यादव जो सोनिया गांधी के साथ हमेशा खड़े रहे थे, उनके बेटे तेजस्वी ने साफ साफ मना किया कि एक कन्हैया कुमार को आप मत पार्टी में लेके आओ, आपने उसको पूरा का पूरा पूरी जिम्मेदारी बिहार की दे दी, तो आरजेडी भी वापस। तो कांग्रेस पार्टी अलग थलग पड़ रही है, भारतीय जनता पार्टी की वजह से नहीं, ममता बनर्जी के रणनीति की वजह से। अब देखना यह है कि सोनिया गांधी, ये जी ट्वेंटी थ्री, ये राहुल गांधी, ये पाकिस्तान का दोस्त इमरान खान का यार नवजोत सिंह सिद्धू, ये तमाम लोग किस तरीके से कांग्रेस पार्टी को रिवाइव कर पाते हैं। लेकिन जिस हिसाब से कांग्रेस चल रही है, ये तो साफ साफ लग रहा है कि 2024 में ये राजनीति के मुख्य केंद्र में, अपोजिशन के केंद्र में वो नहीं रहेगी। ममता बनर्जी उस स्पेस को धीरे धीरे हथिया रही है।
जी डॉक्टर साहब, अब बात यूपी में बढ़ रही सियासी गर्मी पर। चुनावों में सपा की नैया पार लगाने के लिए Akhilesh Yadav तमाम छोटे छोटे दलों के साथ गठबंधन कर रहे हैं। इसी कड़ी में भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद Akhilesh Yadav से मिलने पहुंचे हैं। माना यह भी जा रहा है कि दोनों के बीच गठबंधन को लेकर बातचीत हुई है। इससे पहले Akhilesh Yadav ने आम आदमी पार्टी के साथ हाथ मिलाया था। कुल मिलाकर Akhilesh Yadav अब तक दस से बारह छोटे दलों को अपने कुनबे में शामिल कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, Akhilesh Yadav छोटे छोटे दलों को अपने साथ लाकर BJP को हराने की कोशिश में लगे हुए हैं, ये उनकी तरकीब कितना रंग लाएगी?
देखिए, ये मुझे लग रहा है कि कभी-कभी ऐसा होता है कि आप घर को मजबूत बनाने के लिए दीवारें बनाते हैं और अगर उसमें कहीं मिस्टेक हो जाए तो मालूम चलता है कि आपने दीवार तो बना ली, लेकिन खुद ही उसी दीवारों के बीच कैद हो गए। अखिलेश यादव इसी ओर जा रहे हैं। बारह पार्टियों के साथ गठबंधन हो गया, लेकिन गठबंधन की भूख अभी तक खत्म नहीं हुई है। आप भीम आर्मी से भी बात कर रहे हो अभी, आप अभी बात कर रहे हो आम आदमी पार्टी से भी। खबर ये आ रही है कि तृणमूल कांग्रेस के साथ भी आपका गठबंधन होने वाला है। तो ये पंद्रह सोलह पार्टियों का आप जो कुनबा तैयार कर रहे हो, तो ये तो ऑन एवरेज भी अगर मान लें कि 200 के दस दस सीट अगर आप देते हैं चुनाव लड़ने के लिए, तो समाजवादी पार्टी के पास कितनी सीटें बच जाएंगी? आप क्या 200 से कम सीटें पाकर के बहुमत के बारे में सोच रहे हैं? ये अपने आप में एक ऐसा गठबंधन बनाने के चक्कर में, एक बहुत बड़ा एक कुनबा बनाने के चक्कर में ये समस्याएं बढ़ती चली जाएंगी समाजवादी पार्टी के लिए। ये देखना पड़ेगा कि आगे चल कर के सीट एडजस्टमेंट किस तरीके से ये लोग करते हैं। लेकिन जो कुछ भी हो, जिस तरह के एलिमेंट्स को समाजवादी पार्टी अपने साथ रख रही है, अगर भीम आर्मी भी अगर जुड़ जाती है अखिलेश यादव के साथ, तो इसका रिपरकशन ये होगा कि जो तमाम अपर कास्ट के जो नाराज़ वोटर हैं वो भारतीय जनता पार्टी को वोट देने के अलावा उनके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं होगा। इसलिए ये जो कवायद है, ये कवायद ऑन पेपर दिखने में तो अच्छा लग रहा है, लेकिन इन रियलिटी ये बूमरैंग करने वाला है।
जी डॉक्टर साहब, अगली खबर Kejriwal की आप में हुई किरकिरी पर। पंजाब में आम आदमी पार्टी के अंदर सीएम चेहरे को लेकर घमासान मच गया है। Kejriwal की एक बैठक में आप कार्यकर्ताओं ने पंजाब में किसी बाहरी शख्स को सीएम बनाने के लिए खिलाफ मोर्चा खोल दिया है और जैसे ही Kejriwal संबोधन के लिए खड़े हुए, भगवंत मान जिंदाबाद के नारे लगने लगे, जिससे Kejriwal खफा हो गए। लेकिन तुरंत अपने नाम के नारे लगते देख भगवंत मान ने माइक पकड़ा और अपने समर्थकों को समझाने की कोशिश की, लेकिन उनके समर्थक नारेबाजी करने से नहीं रुके, जिससे Kejriwal की जमकर किरकिरी हुई। डॉक्टर साहब, Kejriwal की तो खुद के कार्यकर्ता ही किरकिरी कर रहे हैं, क्या कहेंगे?
देखिए, Kejriwal, मैं बार बार कह रहा हूं कि हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है। पांच सेंटेंस से बोलता है, तीन उसमें झूठे होते हैं। अब आज क्या हुआ, वो कार्यकर्ताओं के संबोधन कर रहे थे, पब्लिक मीटिंग नहीं थी, कार्यकर्ताओं को संबोधन किया जा रहा था और उन्होंने जैसे ही ये सेंटेंस कहा कि इस बार जो मुख्यमंत्री होगा वो पंजाब का ही होगा, बस मान साहब के नारे लगने शुरू हो गए।
उन्होंने चुप कराने की कोशिश की, लोग चुप नहीं हुए। क्यों ये दुविधा क्यों है, ये समझ लीजिए क्या है ये दुविधा। ये दुविधा ये है कि पिछले कुछ दिनों से अगर आप देखें तो जिस तरह से मनीष सिसोदिया को आगे बढ़ाया गया है, टेलीविजन एड्स में मनीष सिसोदिया हर जगह नजर आ रहे हैं।
जी।
अब पिछली बार Capital TV ने ही ये खुलासा किया था कि किस तरह से कुमार विश्वास ने अमेरिका में बनी एक फिल्म में ये कहानी बताई थी कि Kejriwal ये चाहते थे कि पिछली बार वो ये कॉन्फिडेंट थे कि उनकी सरकार बनेगी, तो वो उन्होंने ये प्लान कर लिया था कि पंजाब का सीएम वो खुद बनेंगे। ये बात स्टेज से वो आदमी कह रहा है Kejriwal कि इस बार पंजाब का ही कोई सीएम होगा। ये कहने का क्या मतलब है? बिहार में चुनाव होगा तो क्या मुख्यमंत्री गुजरात से आएगा? बिहार का ही कोई होगा। बंगाल में चुनाव होंगे तो बंगाल का ही कोई व्यक्ति बनेगा, वो केरल से तो आएगा नहीं कोई। ये अपने कार्यकर्ताओं को इसलिए वो समझा रहा है कि वो कंफ्यूजन दूर, क्योंकि वो उसकी चोरी पिछली बार पकड़ी गई थी। क्योंकि कुमार विश्वास ने ये बात बताई कि जब रिजल्ट आने वाले थे, इनको लग रहा था कि हम चुनाव जीत रहे हैं, तो इन्होंने कुमार विश्वास को बुलाया और कहा कि संजय सिंह और तुम दोनों वहां जाओ और वहां पे मुख्यमंत्री के नाम पे मान और अलग-अलग गुटों में लड़ाई करवा दो, और उसके बाद जब किसी का नाम फाइनल नहीं हो पाएगा तो वहां पे इस बात का रेजोल्यूशन पास करा दो कि पंजाब को बदलने के लिए, पंजाब में स्वराज लाने के लिए, पंजाब में भ्रष्टाचार मुक्त करने के लिए, पंजाब में ड्रग माफिया के खिलाफ लड़ाई लड़ने के लिए Kejriwal की जरूरत है। और वो सब कुछ यहां दिल्ली में सिसोदिया को सौंप कर वो पंजाब का सीएम बन जाता। कितना बड़ा फ्रॉड आदमी है। रहने वाला ये हिसार का, जन्मा ये हिसार का है, ये ये हरियाणा का रहने वाला व्यक्ति गाजियाबाद में रेसिडेंस में था जब ये अन्ना आंदोलन हो रहा था, दिल्ली का मुख्यमंत्री बना, अब पंजाब का भी मुख्यमंत्री बनना चाहता है। तो कहने का मतलब ये है कि Kejriwal के ऊपर जिन लोगों ने भरोसा आज तक किया, चाहे वो अन्ना हजारे हों, चाहे वो किरण बेदी हों, चाहे वो योगेंद्र यादव हों, चाहे वो भूषण साहब हों, वकील साहब, और तमाम लोग, जिन लोगों ने भी Kejriwal के ऊपर भरोसा किया, उनका भरोसा हमेशा टूटा ही है। पंजाब के लोगों को ये ध्यान देना होगा कि जिस तरह से दिल्ली वाले रो रहे हैं, क्या उनको भी आग के आंसू रोना है या इस नटवर लाल से दूरी बना के रखना है।
जी डॉक्टर साहब, आखिरी खबर देश पर आई नई आफत पर। साउथ अफ्रीका में पाए गए कोरोना के नए Omicron वेरिएंट ने दुनिया भर के लोगों की नींद उड़ा दी है। इससे निपटने के लिए हर देश अपने अपने तरीके से तैयारी में जुट चुका है। भारत ने भी, मोदी सरकार ने राज्यों को कई महत्वपूर्ण निर्देश दिए हैं। पीएम मोदी ने भी लोगों से कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने, मास्क लगाने और भीड़ न जुटाने की अपील की है। तो वहीं Omicron वेरिएंट के इस नए खतरे से निपटने की कार्य योजना तैयार करने के लिए महाराष्ट्र सरकार ने बैठक बुलाई है। WHO ने Omicron को कोरोना के डेल्टा वेरिएंट से सात गुना तेजी से फैलने वाला बताया है। डॉक्टर साहब, कोरोना का नया वेरिएंट कितना खतरनाक साबित हो सकता है? अगर लोगों ने लापरवाही बरती तो इसके क्या सर्कमस्टेंसेस होंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात कि ये एक बहुत ही डेडली वायरस है, जैसा कि आपने बताया कि सात गुना तेजी से ये फैलता है और इसमें डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा है। और इसमें जो सबसे बड़ी बात यह कि अभी तक ये हिंदुस्तान में नहीं पाया गया है। पिछली बार जब हिंदुस्तान में कोरोना आया था वो एक मिस्टेक की वजह से आया था कि जब इटली से कुछ लोग पहुंच गए थे आगरा और आगरा से वो अलग-अलग जगहों पे चले गए और जहां से ये कोरोना हिंदुस्तान में फैलना शुरू हुआ। और उसके बाद जिस हिसाब से आपने देखा कि किस तरीके से वो तबलीगी जमात और ये तो शुरू से ही ये अच्छी बात है कि सरकार अभी जग गई है, तो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे जो स्टेप्स वो उठाए जा रहे हैं। साउथ अफ्रीका से लोगों, लोग जो आ रहे हैं या फिर हांगकांग से जो लोग आ रहे हैं या अफ्रीका के से जहाँ जहाँ ये वेरिएंट पाया गया है उनकी जांच पड़ताल तेज़ी से हो रही है। थर्ड वेव आने का खतरा अभी टला नहीं है। प्रधानमंत्री मोदी ने आज मन की बात में ये बात को दोहराए भी। समस्या क्या है? समस्या एक लिप सर्विस का है और सरकार की तरफ से चलाए जा रहे कानून का है, कार्यक्रम का है। पिछली बार सेकेंड वेव में जो इतने लोगों की मौत हुई उसके पहले क्या हो रहा था? बहुत सारे फेस्टिवल्स आए, सब कुछ हुआ और चुनाव भी आपने करवा दिया, पांच पांच राज्यों में चुनाव हो गए और उसके बाद जो हश्र हुआ वह आपने देखा। अब इस वेरिएंट से भारत में कोई ज़्यादा नुकसान ना हो तो इसमें जो पहला स्टेप होना चाहिए कि आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। लोगों को सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, जिन लोगों ने वैक्सीनेशन नहीं लिया है फौरन जाकर के वो अपना वैक्सीनेशन करवाएं। प्लस सरकार को सचेत रहना पड़ेगा कि अगर इस तरह का वेरिएंट अगर शुरू में ही अगर पाया जाता है तो जो तमाम जो यूपी में चुनाव हो रहे हैं, पंजाब में चुनाव हो रहे हैं, हर जगह जो चुनाव हो रहे हैं, इसको immediately must be put on hold, इसको पोस्टपोन करने की आवश्यकता पड़ेगी। और ये सारी चीज़ें सरकार को इसमें ध्यान रखना है। और ये जो किसान आंदोलन वगैरह जो चल रहा है, जहाँ जमघट हो रहा है, प्रधानमंत्री सोशल डिस्टेंसिंग की बात कर रहे हैं और उनके नाक के नीचे सोशल डिस्टेंसिंग की ऐसी की तैसी हो रही है दिल्ली के बॉर्डर्स के ऊपर, तो उसके ऊपर कोई कार्रवाई भी नहीं हो रही है। तो ये कथनी और करनी में भी डिफरेंस नहीं होना चाहिए।
जी डॉक्टर साहब, इतनी सटीक और बेहतरीन जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।